देखने के लिए इस्तेमाल होने वाले विभिन्न साधनों में लेंस भी इस्तेमाल होती है। पढ़ने के लिए लेंस, कैमरा की जूम लेंस और आँखों के लिए भी। पुराने समय में लेंस स्फटिकों को चमक लाकर या खनिज स्फटिक से बनाई जाती थी। प्राचीन रोमन और ग्रीक पानी से भरा हुआ कांच का गिलास गोल लेंस समझकर इस्तेमाल करते थे। आजकल लेंस कांच और प्लास्टिक से बनाई जाती है। लेंसों को तराश कर, चमक लाकर अथवा सांचे से आकार देकर मन चाहे आकार बनाया जाता है। लेंस मूलतया लैटिन शब्द है लेंटिल बिन अथवा मसूर के दाने से आया है, जिसका आकार उत्तल लेंस की भांति होता है। लेकिन सब लेंसों का आकार एक जैसा नहीं होता। लेंस या दर्पण दो प्रकार के होते हैं, उत्तल और अवतल। उत्तल दर्पण जिसका परावर्तक पृष्ठ बाहर की ओर होता है, जो धार की अपेक्षा केंद्र की ओर ज्यादा मोटी होती है। अवतल दर्पण जिसका परावर्तक पृष्ठ अंदर की ओर धंसा होता है। बच्चों, लेंसेज भिन्न भिन्न प्रकार की होती हैं। चलिए इन्हीं भिन्न प्रकार के लेंसों के बारे में कुछ जानकारी प्राप्त करते हैं। जब स्टील की छोटी गेंद या उसके समान कोई वस्तु उत्तल लेंस के मध्य के सामने रखी जाती है, तब वो वस्तु किनारों की ओर जाती दिखती है। इससे इस बात का पता चलता है कि ये लेंस मध्य में मोटी होती है। बच्चों, ये लेंस दोनों ओर से मध्य में मोटी है। इस प्रकार की लेंस को द्विउत्तल लेंस अर्थात बाइकॉन्वेक्स लेंस कहा जाता है। उत्तल लेंस प्रतिबिंब को बड़ा बनाती है। किसी ढांचे में या मूठ से लगी हुई एक उत्तल लेंस को हम आवर्धक मैग्नीफाइंग लेंस कहते हैं। इस लेंस से हमें वस्तुएँ बड़ी दिखती है। उत्तल लेंस के कारण स्रोत से आने वाली प्रकाश की किरणों का अभिसरण होता है, अर्थात वे एक बिंदु की ओर जाती है, जिसके कारण प्रकाश का एक अधिक तीव्रता वाला बिंदु तैयार होता है। इसी कारण काफी सालों से बड़ी उत्तल लेंसेस का उपयोग दाह का निर्माण करने वाले दर्पण के रूप में होता आया है। टेलीस्कोप अर्थात दूरदर्शक यंत्र और सूक्ष्मदर्शक यंत्र में भी इसी लेंस का इस्तेमाल होता है। समतल उत्तल लेंस, प्लानो कॉन्वेक्स लेंस, ये लेंस एक ही तरफ से मध्य में मोटी होती है और दूसरी तरफ से ये लेंस समतल होती है। इस लेंस को समतल उत्तल लेंस, समतलोत्तल कहा जाता है। इस लेंस की वक्र सतह प्रकाश के किरणों को केंद्रभूत करती है और समतल सतह प्रकाश को केंद्रित नहीं कर पाती है।
इस लेंस पर परावर्तन को रोकने वाली परत चढ़ाई जाती है, जिसके कारण इनका उपयोग इमेजिंग, लेजर्स और फाइबर ऑप्टिक होता है। वही कृति हम अवतल लेंस के लिए करें तो देखिए लोहे की गोली केंद्र के पास आकर रुकेगी, अर्थात ये केंद्र की ओर पतली है और कगार पर मोटी है। अवतल लेंस से छोटी और स्पष्ट प्रतिमा प्राप्त होती है। इस लेंस का इस्तेमाल कैमरा, दूरबीन और दोनों आंखों से देखने की दूरबीन में किया जाता है। समतलीय अवतल लेंस। समतलीय अवतल लेंस ऋण गोलीय लेंस है, जिनकी एक ओर अंतर्वक्रता और दूसरी ओर सपाट होती है। समतलीय अवतल लेंस का इस्तेमाल प्रकाश किरणों को प्रसारित करने के लिए तथा दिखने की रचना के नाभीय अंतर को बढ़ाने के लिए होता है। अंतर्वक्री अवतल लेंस। इस लेंस में दोनों पृष्ठभाग अंदर की ओर से उभरी हुई होती है। एक बहिर्वक्र और दूसरी अंतर्वक्री होती है, उन्हें अंतर्वक्री बहिर्वक्री लेंस कहते हैं। वे धार की अपेक्षा केंद्र के पास मोटी होती है। किरणों का व्यय और किरणों का अलग बर्ताव न हो, इसके लिए इस लेंस से लघु व्यास के प्रकाश किरण प्राप्त होते हैं। जब अंतर्वक्री बहिर्वक्री लेंस इन्हीं लेंसों के साथ इस्तेमाल की जाती है, तब नाभि अंतर कम होता है और उस व्यवस्था का संख्यात्मक छेद बढ़ जाता है। इसलिए प्रतिमा में विकार कम हो जाता है और प्रतिमा का पृथक्करण बढ़ जाता है। ये अंतर्वक्री बहिर्वक्री लेंस दो प्रकार के होते हैं, धन अंतर्वक्री और ऋण अंतर्वक्री बहिर्वक्री लेंस। धन अंतर्वक्री बहिर्वक्री लेंस का छोटे नाभि अंकों की जरूरत होने पर इस्तेमाल किया जाता है। दो दशमलव पांच से दस नाभि अंकों के उत्तल लेंस में आपातित किरण दूसरी ओर केंद्रित होने के कारण उसे अभिसारी लेंस कहते हैं। इस लेंस के अंतर्वक्र पृष्ठभाग की गोलाई कम होती है और बहिर्वक्र लेंस की गोलाई ज्यादा होती है। ऋण अंतर्वक्री बहिर्वक्र लेंस ज्यादा अपवर्तनांक होने वाले इंफ्रारेड पदार्थों के उपकरणों में इस्तेमाल होते हैं। ये लेंस बाकी ज्यादा गोलाई के ऋण लेंसों के पर्याय के रूप में इस्तेमाल होते हैं। इस लेंस का इस्तेमाल प्रकाश किरणों को प्रसारित करने के उपकरण जिनमें कम से कम किरणों का अलग बर्ताव हो, इनमें किया जाता है। पुनरावलोकन। एकाध बहिर्वक्र भिंग के केंद्र के पास एकाध अर्ध पारदर्शक वृत्ताकार वस्तु रखने पर उसकी प्रतिमा का चित्र आप बना सकेंगे।